नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर के द्वारा आज प्रेस विज्ञप्ति जारी किया गया है, जिसमें छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा टीटी 2022 हेतु त्रुटि सुधार संबंध में है। साथियों, जब छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा का परिणाम आया तो काफ़ी लोगों को समझ में आया कि उनके द्वारा काफ़ी बड़ी मिस्टेक कर दी गई है। सबसे बड़ा मिस्टेक वर्ग में हुआ है। जब वे फॉर्म फिलअप कर रहे थे तो नॉन क्रीमी लेयर और क्रीमी लेयर को नहीं समझ पाए। जब परिणाम आया तो 75 अंक में पात्रता प्राप्त कर लेनी थी, लेकिन क्रीमी लेयर होने के कारण उसे अपात्र कर दिया गया। अब समस्या यहीं पर हुई तो सभी लोगों ने छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल को मेल किया, तो उनके रिस्पांस में, उनके रिप्लाई में छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल ने आज प्रेस नोटिस जारी किया। आप सभी को पता है कि 28 सितंबर 2022 को दो पालियों में छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजन किया गया था और उसका परिणाम 21/10/22 को प्रदर्शित किया गया। तो वहीं पर काफ़ी लोगों ने मेल किया कि फॉर्म भरते समय हमारे नाम में, वर्ग में, जन्मतिथि में स्पेलिंग त्रुटि है, लेकिन आपको छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल के द्वारा
फॉर्म भरने के अंतिम तिथि के बाद।
तीन दिन त्रुटि सुधार के लिए समय दिया था, तो आपने उस समय ध्यान नहीं दिया, लेकिन आपको परीक्षा मंडल बता रहा है कि परिणाम जारी होने के बाद किसी प्रकार के त्रुटि सुधार संभव नहीं है, तो इसके लिए उन्होंने प्रेस विज्ञप्ति जारी किया है।
साथियों, मैं आपसे निवेदन करता हूं कि जब भी आप फॉर्म फिलअप करें, पूरी जानकारी एक बार अच्छे से देखें, उसके बाद सबमिट करें। और ज़्यादा बेहतर है कि आप अपना फॉर्म स्वयं भरें ताकि किसी प्रकार की त्रुटि ना हो। साथियों, एक त्रुटि आपके लिए कितना भारी हो सकता है आपको छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा परिणाम आने के बाद पता चला। तो निवेदन है कि एक बार सही जानकारी ले, यदि आपको पता नहीं है तो किसी दूसरे से पूछ ले, लेकिन कभी गलती ना करें। साथियों, ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरते समय सबसे बड़ी त्रुटि वर्ग में क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर में हुई। ये क्रीमी लेयर क्या है, नॉन क्रीमी लेयर क्या है, आपने इसे समझ नहीं पाया। नॉन क्रीमी लेयर में कितने अंक में पात्रता दी जाती है, क्रीमी लेयर में कितने अंक में पात्रता दी जाती है, इन सब के जानकारी के अभाव में आपने फॉर्म भरा और आपसे त्रुटि हो गया, जिसके कारण आप पात्र होते हुए भी अपात्र हो गए। तो साथियों, मैं बताऊं कि क्रीमी लेयर ऐसे पालक जिनका वार्षिक आय 8 लाख से अधिक है और उनके आय प्रमाण पत्र में स्पष्ट लिखा हो कि आप क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं, तभी आप फॉर्म भरते समय क्रीमी लेयर में डालिएगा। ऐसे पालक जिनका वार्षिक आय 8 लाख से कम है, आपके आय सर्टिफिकेट में लिखा रहता है ना कि आपके पिताजी का वार्षिक आय इतना है, यदि 8 लाख से कम है तो आप आते हैं नॉन क्रीमी लेयर में, और नॉन क्रीमी लेयर वालों को 75 अंक पात्रता दी जाती है। तो इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान में रखेंगे। सर्टिफिकेट बाकायदा आपके पास आय प्रमाण पत्र होता है, उसमें स्पष्ट लिखा होता है, ये राजस्व विभाग के द्वारा जारी किया जाता है, नायब तहसीलदार के द्वारा या तहसीलदार के द्वारा। उसमें लिखा रहता है कि 8 लाख से अधिक है तो क्रीमी लेयर में आते हैं और 8 लाख से कम है तो नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे तभी जा कर के आप फॉर्म फिलअप करेंगे। आपने छोटा सा मिस्टेक किया, पूरा परिणाम पूरा बदल गया, आपको काफ़ी नुकसान हुआ। तो साथियों निवेदन है कि जब आप फॉर्म फिलअप करें तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। व्यापम में हमेशा पूछा जाता है कि आप क्रीमी लेयर में आते हैं कि नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं। अब आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे और अच्छे से फॉर्म भरेंगे। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।